नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। Durga Puja से छठ तक Jharkhand पुलिस की छुट्टियां रद्द। पूजा के दौरान सभी जिलों में अतिरिक्त बल की तैनाती की जा रही है। संवेदनशील क्षेत्र में Jharkhand पुलिस की रैपिड एक्शन पुलिस के जवानों की तैनाती होनी है। अतिरिक्त सीसीटीवी कैमरे व ड्रोन से भी भीड़ भाड़ वाले स्थान की निगरानी होगी। जो भी संदिग्ध चेहरे दिखेंगे उन पर पुलिस की नज़र रहेगी। वर्दी में तो महिला पुरुष पुलिस बल के जवान रहेंगे, वहीं सादे लिबाज में भी भीड़ भाड़ वाले स्थान पर महिला पुरुष पुलिस बल तैनात रहेंगे, ताकि पूजा पंडाल घूमने आने वाले दर्शनार्थियों को कोई असामाजिक तत्व परेशान न कर पाए। पुलिस मुख्यालय ने इससे संबंधित आदेश सभी जिलों को एसएसपी, एसपी को जारी कर दिया है। यह भी आदेश हो गया है कि अक्टूबर महीने में दुर्गा पूजा से लेकर छठ पूजा तक सभी पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों की छुट्टी रद्द रहेगी। अगर किसी के साथ कोई विशेष परिस्थिति आ जाएगी तो उन्हें ठोस कारण से संबंधित सबूत प्रस्तुत करना होगा, तब उनकी छुट्टियां स्वीकृत होगी। Jharkhand में अभी बारिश होगी। 2 अक्टूबर तक बारिश के आसार हैं। 27 सितंबर को गरज के साथ बारिश की संभावना है। इस दौरान वज्रपात की भी आशंका है। इसे देखते हुए येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है। मौसम विज्ञान विभाग की माने तो राज्य में कई स्थानों पर 2 अक्टूबर तक हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। Jharkhand की राजधानी रांची में मौसम का मिजाज बदला बदला सा है। रांची में सोमवार को झमाझम बारिश हुई। वहीं 27 सितंबर को भी राज्य के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश हो सकती है। गर्जन के साथ बारिश की संभावना है। इसे लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। Jharkhand के 12 जिलों में पहली बार बन रही pre fabricated field hospital. Jharkhand के 12 जिलों में पहली बार प्री फैब्रिकेटेड फील्ड हॉस्पिटल का निर्माण होगा। छह जिलों में 100-100 तथा इतने ही जिलों में 50-50 बेड के ऐसे अस्पतालों का निर्माण होगा। स्वास्थ्य विभाग द्वारा इस योजना की स्वीकृति दिए जाने के बाद भवन निर्माण कॉरपोरेशन ने इसके निर्माण के लिए टेंडर प्रक्रिया शुरू कर दी है। इन अस्पतालों के लिए निर्माण के लिए वैसी जगह का चयन किया गया है जहां से सरकारी स्वास्थ्य केंद्र की दूरी अधिक है। ये अस्पताल अधिकतम छः माह में बनकर तैयार हो जाएंगे। बता दें, जिन जिलों में 100 बेड के फील्ड हॉस्पिटल का निर्माण होगा उनमें रांची, रामगढ़, कोडरमा, पूर्वी सिंहभूम, लोहरदगा तथा हजारीबाग जिला शामिल हैं। वहीं जिन जिलों में 50 बेड के फील्ड हॉस्पिटल का निर्माण होगा उनमें बोकारो, गुमला, जामताड़ा, खूंटी, लातेहार तथा गोड्डा शामिल है। रांची में सैन्य सम्मान और फायरिंग के साथ हुई कलश स्थापना। Jharkhand की राजधानी रांची में एक जगह दुर्गा पूजा में अनोखी परंपरा का वर्षों से निर्वाह किया जा रहा है। यहाँ सैन्य सम्मान और फायरिंग के साथ मां दुर्गा के कलश की स्थापना होती है। इस वर्ष भी इस परंपरा का पालन किया गया। इसके साथ ही शारदीय नवरात्र की शुरुआत हो गई है।
बता दें, जयपुआन डोरंडा स्थित दुर्गा मंदिर में सोमवार से शारदीय नवरात्र की शुरुआत हो गई। यहाँ पूरे सैनिक सम्मान के साथ माता रानी के जयकारे के साथ कलश की स्थापना की गई। यहाँ माँ दुर्गा की कोई प्रतिमा स्थापित नहीं की जाती, कलश पर ही माँ दुर्गा के रूप में आराधना की जाती है। रांची में ड्यूटी से गायब मिले नौ सरकारी डॉक्टर, कटेगा वेतन। रांची के civil surgeon doctor Vinod Kumar ने सोमवार को जिले के बाहरी इलाकों में पड़ने वाले सरकारी अस्पतालों का औचक निरीक्षण किया। इस क्रम में उन्होंने अस्पतालों का भ्रमण किया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने चिकित्सक कक्ष में पहुंचकर अटेंडेंस रजिस्टर मंगाकर जांच की। इसके साथ ही अस्पताल कर्मी को भी मौके पर बुलाया। यहां तैनात चिकित्सा पदाधिकारी के साथ ही उपस्थित चिकित्सक व स्वास्थ्य कर्मियों की जानकारी ली। इस क्रम में अनुपस्थित नौ डॉक्टरों को उन्होंने शो काज किया है। निरीक्षण के दौरान करीब नौ डॉक्टर और दो स्वास्थ्य कर्मी अनुपस्थित पाए गए। सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बुड्डू में तीन एलोपैथिक जबकि दो आयुष डॉक्टर गायब मिले। स्कूली छात्राओं के साथ छेड़खानी मामले में चार पंचायतों के ग्रामीणों की जुटान। स्कूली छात्राओं के साथ दो मनचले युवकों द्वारा छेड़खानी और विरोध करने पर छात्रा के परिजनों के साथ मारपीट करने के मामले में सरायकेला की चार पंचायतों के ग्रामीण काफी आक्रोशित हैं। सरायकेला थाना अंतर्गत टेटोपोसी पंचायत भवन परिसर में चार पंचायत टेटोपोसी, चमारू, नारायणपुर और बांधडीह गांव के ग्रामीणों का जुटान हुआ और इस घटना के विरोध में नाराजगी जताई। बैठक में ग्रामीणों ने पुलिस को घटना की जानकारी देते हुए आरोपी युवकों के साथ मारपीट करने वाले लोगों पर कड़ी कार्रवाई करने की मांग की है। साथ ही ग्रामीणों ने 24 घंटे के अंदर आरोपियों की गिरफ्तारी की भी मांग की। घटना को लेकर भुक्तभोगी द्वारा पुलिस को लिखित शिकायत दिया है। ट्रेन रोको आंदोलन का जवाब देने की तैयारी। Jharkhand समेत बंगाल और उड़ीसा में कुर्मी को आदिवासी का दर्जा देने की मांग को लेकर रेल रोको आंदोलन से आदिवासी समूहों में प्रतिक्रिया है। राजनीतिक दल इस समुदाय के प्रभाव को देखते हुए भले ही मांग के विरोध में सामने नहीं आ रहे, लेकिन आदिवासी समूहों ने इसके खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। विभिन्न आदिवासी संगठनों ने इस मांग को असंवैधानिक करार देते हुए कहा है कि कुर्मी कभी भी आदिवासी नहीं हो सकते। आदिवासी अधिकार रक्षा मंच ने इस मांग के खिलाफ एक दिवसीय उपवास की घोषणा की है। संगठन का आरोप है कि यह आदिवासी की पहचान, संस्कृति और अस्मिता को प्रभावित करने की साजिश है। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने दी नवरात्र की शुभकामनाएँ। राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य की जनता को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ दी है। राज्यपाल ने मां दुर्गा से प्रार्थना की है कि वह सभी के जीवन में सुख, शांति, समृद्धि और यश प्रदान करे। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शारदीय नवरात्र के पावन अवसर पर Jharkhand वासियों को बधाई और शुभकामनाएँ दी है। मुख्यमंत्री ने मां दुर्गे से सभी को स्वस्थ, सुखी और समृद्ध रखने की कामना की है।
ग्यारह अक्टूबर से प्राथमिक शिक्षकों का अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन। Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के राज्य इकाई की बैठक संघ भवन शिक्षक सर्वोदय आश्रम सुखदेव नगर Ranchi में आयोजित हुई। बैठक की अध्यक्षता प्रदेश अध्यक्ष राजेश शुक्ला एवं संचालन प्रदेश महासचिव निखिल मंडल ने किया। बैठक में राज्य के सभी जिलों से आए हुए प्रतिनिधियों से शिक्षकों की समस्याओं की ओर संगठन का ध्यान आकृष्ट कराया गया। बैठक में यह निर्णय लिया गया कि राज्य संगठन का प्रतिनिधिमंडल शिक्षा सचिव एवं मुख्यमंत्री से मुलाकात कर शिक्षक समस्याओं के समाधान हेतु वार्ता करेंगे। तत्पश्चात शिक्षक समस्या का समाधान नहीं होने पर 11 अक्टूबर से सचिवालय के समक्ष अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन किया जाएगा। शिक्षक समस्याओं में एमएसीपी का लाभ देने, विभागीय अधिसूचना इक्कीस सौ चौवालीस को रद्द करने, शनिवार को विद्यालय का कार्यकाल पूर्व की भांति करने, प्रधानाध्यापक के सभी पदों को प्रोन्नति से भरने आदि हैं। Jharkhand में 35 पार्कों का डीपीआर तैयार। Jharkhand के विभिन्न नगर निकायों में बनने वाले 35 पार्कों का डीपीआर तैयार हो गया है। जुड़को की consultant company Marsh and Wild और मास ने पार्कों का डीपीआर तैयार किया है। दुर्गा पूजा के बाद जुड़को काम के आवंटन के लिए टेंडर निकालेगा। 22 फरवरी 2022 को नगर विभाग ने अमृत योजना 2.0 से 35 पार्क बनाने का फैसला लिया था। मार्च से डीपीआर बनने का काम शुरू हुआ था। सर्वे के बाद कंपनी ने सात महीने बाद डीपीआर तैयार किया है। बता दें, योजना के तहत प्रति एकड़ एक करोड़ रुपए की लागत से पार्क बनाए जाएँगे। इसमें पलामू प्रमंडल के नगर निकायों में छः, उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में दस, दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल में चार, संथाल परगना प्रमंडल में ग्यारह और कोल्हान प्रमंडल में चार पार्क का निर्माण किया जाएगा। मिसेज इंडिया के लिए क्वालिफाई हुई बोकारो के जीरी हिरी मुर्मू। मिसेज इंडिया के लिए forever star India Mrs Bokaro Jiri Hiri Murmu qualify हो गई है। जयपुर के पाँच सितारा होटल मैरियट में आयोजित forever Mrs India state finale दो में देश के विभिन्न राज्यों से आए दो प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया था। तीन महीने की कड़ी मेहनत व कड़ी प्रतियोगिता के बाद इस प्रतियोगिता में अलग अलग राज्यों की साठ प्रतिभागियों की ताजपोशी की गई। Forever star India city winner Mrs Bokaro Jiri Hiri Murmu ने बोकारो Jharkhand का प्रतिनिधित्व किया। वह Mrs Jharkhand first run-up व उप विजेता भी बनी। इसके साथ ही ग्रैंड फिनाले मिसेज इंडिया के लिए क्वालिफाई हुई। इसका आयोजन दिसंबर में होना है। तेंदुए के हमले से दो वनकर्मी घायल। Jharkhand के पलामू बाघ अभ्यारण्य में तेंदुए के हमले से दो वनकर्मी घायल हो गए हैं, जबकि एक अन्य वनकर्मी उससे बचकर भागते समय चोटिल हो गया। अधिकारियों ने सोमवार को जानकारी देते हुए बताया है कि रविवार को पलामू टाइगर रिजर्व के बारेसांड में सांबर सॉफ्ट रिलीज सेंटर में घुसने के बाद हुई। अधिकारियों ने बताया कि तेंदुए ने एक हिरन पर भी हमला कर दिया है और उसे मारकर अपना निवाला बना लिया।
उन्होंने बताया है कि इस हिरन को हाल में बचाए जाने के बाद सांबर सॉफ्ट रिलीज सेंटर में रखा गया था। उन्होंने बताया है कि तेंदुए को सोमवार सुबह तक केंद्र से बाहर नहीं निकाला जा सका है और उसे बाहर निकालने के प्रयास जारी है। पलामू में पति के सामने महिला से छह लोगों ने किया गैंगरेप, सभी गिरफ्तार। Jharkhand के पलामू जिले में पति के सामने ही छह लोगों ने बाईस वर्षीय महिला से कथित रूप से सामूहिक दुष्कर्म किया है। पुलिस ने सोमवार को यह जानकारी दी। पुलिस ने बताया है कि सभी छह आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। पलामू के पुलिस अधीक्षक चंदन कुमार सिन्हा ने बताया है कि घटना सतबरवा थाना क्षेत्र के बकोरिया भलुआडी घाटी के पास हुई है। दिल्ली के आनंद विहार टर्मिनल जैसा होगा रांची का पिस्का स्टेशन। Jharkhand की राजधानी रांची में दिल्ली के आनंद विहार टर्मिनल जैसा रेलवे स्टेशन विकसित होने जा रहा है। नवरात्र के पहले दिन 26 सितंबर को परियोजना के फेज वन के कार्यों का शिलान्यास किया गया। रांची लोकसभा क्षेत्र के सांसद संजय सेठ, राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश, महुआ मांझी एवं हटिया विधानसभा क्षेत्र के विधायक नवीन जायसवाल ने मुख्य परियोजना प्रबंधक सतीश कुमार की उपस्थिति में पिस्का स्टेशन के नए भवन एवं फेज वन के कार्यों का शिलान्यास किया। राजस्थान से 1200 किलोमीटर साइकिल चलाकर तीन युवक पहुँचे Jharkhand. पर्यावरण संरक्षण और साइकिल चलाने के फायदे का संदेश देने तीन युवक राजस्थान के भरतपुर से साइकिल से निकले हैं। करीब 1200 किलोमीटर की यात्रा कर वे Jharkhand के गिरिडीह जिले के बगोदर पहुँचे। स्थानीय लोगों ने इनका गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। आपको बता दें कि राजस्थान के भरतपुर क्लब से ये साइकिलिस्ट 18 सितंबर को निकले हैं। सम्मेद शिखर जी का इन्होंने दर्शन किया। इसके बाद इन्होंने देवघर बाबा बैद्यनाथ का भी दर्शन किया। इस क्रम में इन्होंने साइकिलिंग के कई फायदे भी गिनाए हैं। महँगाई के विरोध में मोटिया मजदूर किसान संघ ने किया धरना प्रदर्शन। रोजमर्रा की जरूरी वस्तुओं, खाद्य पदार्थों सहित पेट्रोल, डीजल व रसोई गैस की कीमतों में हो रही बेतहाशा वृद्धि के विरोध में असंगठित कामगार मोटिया मजदूर किसान संघ के बैनर तले मजदूरों ने सोमवार को जिला मुख्यालय में रैली निकालकर धरना प्रदर्शन किया। नेताजी चौक के समीप खूंटी क्लब परिसर से संघ के जिला अध्यक्ष श्यूम अंसारी के नेतृत्व में निकाली गई रैली में शामिल मजदूर बढ़ती महँगाई के लिए केंद्र सरकार के विरोध में नारेबाजी करते चले रहे थे। रोजगार कैंप में चयनित युवतियाँ जाएँगी हुसूर। जनजातीय कार्य मंत्रालय की पहल पर खूंटी संसदीय क्षेत्र की सैकड़ों युवतियों को टाटा समूह की कंपनी टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड में रोजगार का अवसर मिला है। इसमें खूंटी, तमाड़, सिमडेगा, चाईबासा और सरायकेला खरसावां की लगभग 2000 इंटर पास छात्राओं का चयन टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के होसूर तमिलनाडु प्लांट के लिए हुआ है। 27 सितंबर को केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्री अर्जुन मुंडा हटिया रेलवे स्टेशन से होसूर के लिए विशेष ट्रेन को दोपहर 12 बजे रवाना करेंगे। इस अवसर पर मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारी और गणमान्य लोग उपस्थित रहेंगे।
सिविल कोर्ट में पूजा अवकाश एक से इकतीस अक्टूबर तक। सिविल कोर्ट में दुर्गा पूजा, दीपावली, कोजागरा, चेहलूम, काली पूजा, चित्रगुप्त पूजा और छठ पूजा को लेकर वार्षिक अवकाश घोषित हो गया है। वार्षिक अवकाश के बाद छठ के दूसरे दिन एक नवंबर को कोर्ट सामान्य रूप से खुलेगा। न्यायायुक्त के हस्ताक्षर के बाद निबंधक ने वेकेशन कोर्ट के पीठासीन पदाधिकारियों की सूची जारी कर दी है। तीस सितंबर को नियमित कोर्ट का अंतिम दिन होगा। एक से इकतीस अक्टूबर तक अवकाश के दौरान आपराधिक मामलों की सुनवाई आंशिक रूप से जारी रहेगी। इसके साथ ही जमानत याचिका व अग्रिम जमानत याचिका के साथ अर्जेंट मैटर की सुनवाई पीठासीन पदाधिकारियों की अदालत में हो सकेगी। वनाधिकार कानून को लेकर जागरूकता जरूरी, ग्राम सभा की अधिसूचना का लगाया बोर्ड। सिमडेगा जिले के पाकरटांड़ प्रखंड की कैरबेड़ा पंचायत के डूमरडीह राजस्व ग्राम के तुरतुरी पानी गांव में वन अधिकारों की मान्यता 2006 एवं संशोधित नियम 2012 के तहत सामुदायिक वन अधिकार एवं सामुदायिक वन संसाधनों का अधिकार को लेकर अधिनियम की धाराओं के तहत गांव की सीमा पर ग्राम सभा की अधिसूचना का बोर्ड लगाया गया। ग्राम सभा अध्यक्ष मिखाइल लकड़ा के नेतृत्व में गांव के पहान देवकरण बैगा द्वारा विधिवत पूजा करते हुए बोर्ड लगाया गया है। रांची में कव्वाली, हेमंत सरकार सजाएगी महफिल। राज्य सरकार अक्टूबर या नवंबर माह में सूफी महोत्सव का आयोजन करेगी। पर्यटन, कला, संस्कृति एवं खेलकूद विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। यह भव्य आयोजन रांची के डोरंडा स्थित हजरत कुतुबुद्दीन बाबा रिसालदार के दरगाह के बगल के मैदान नेपाल हाउस के सामने में होगा। एक दिन के इस आयोजन में सूफी गायकों, कव्वालों व मुशायदों की महफिल सजेगी। इसमें कई वीवीआईपी भी शिरकत करेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.